What is a backlash clearance? तो मैं हूं मोहम्मद शोएब भट्टी, आप देख रहे हैं भट्टी ट्रेनिंग सेंटर। अस्सलाम वालेकुम। तो Backlash Clearance कौन सी होती है, उस पर मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई है प्रैक्टिकल। ये वीडियो उन चीतों के लिए नहीं है जिनको तो सारा पता है, जो फील्डों में घूम चुके हैं। ये वीडियो है फ्रेश डिप्लोमा होल्डर के लिए, मेरे दोस्तों के लिए जो नन्हे मुन्ने सीखना चाहते हैं mechanical के वीडियो। तो मैं उनके लिए वीडियो लेके आता हूँ क्योंकि उनकी स्किल और mechanical स्किल और थ्योरी थोड़ी स्ट्रांग हो जाए। तो आगे छोटी छोटी वीडियो ऐसी डालता रहूँगा जो आपके इल्म में और नॉलेज में इजाफा करें, जिससे आप मैं कल किसी फील्ड में जाएं तो आपको थोड़ा बहुत पता हो, ठीक है। तो हमें थोड़ी सी अच्छे लफ्ज़ों में याद कर सके। हमारा मतलब मकसद यही है कि आप हमें अच्छे लफ्ज़ों में याद करें। तो थोड़ा वीडियो देखें, प्रैक्टिकल वीडियो है, ठीक है, और थोड़ा सीखें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये जो हमारे पास गियर पड़े हैं, ठीक है, ये पिनियन के गियर हैं। तो हम ये अक्सर हमारे कंप्रेसर में मुख्तलिफ जगह पे गियर लगे होते हैं। तो गियर के चेक्स कौन से होते हैं और इनके जो चेक्स होते हैं उसका नाम क्या है? मतलब जो जैसे कि ये गियर है, ये गियर ने जब चलना होता है तो गियर ऐसे चलता है ना, गियर टू गियर, सही है, ऐसे चल रहा होता है। तो इसकी इसमें जो Clearance होती है उसका जो नाम है वो है Backlash, ठीक है, Gear Backlash। तो Gear Backlash के जो चेक करने के जो जो मेथड है वो हम तो चेक करते हैं दो तरीकों से, सही है। उसका एक तो हम इसका करते हैं डायल इंडिकेटर से, दूसरा करते हैं फिलर गेज से, सही होगा। तो जैसे कि ये हमारा ये गियर है, ठीक है। तो Backlash कौन सी Clearance होती है, इसकी जो Clearance होती है, मतलब ये जो तीथ है ना, ठीक है, जो Backlash होती है, ये जो तीथ है, तो ये दोनों दोनों तीथों के दरमियान पे ना, ये दो तीथों के दरमियान तीसरा तीथ है ना, तो इसके दरमियान में जो है Clearance वो है Backlash। तो ये Backlash है, ये ये Backlash होती है। आप जब भी किसी भी मशीन में कंप्रेसर पे आप अगर Backlash चेक करोगे तो एक जो गियर होगा वो स्टेशनरी होगा, मतलब सा होगा स्टक, और दूसरे को आप ना ऐसे कर सकते हो। ये ऐसे नहीं है कि आपने इसकी इसको घुमा के चेक कर लेने, एक आपका स्टक होगा जो मेन शाफ्ट के साथ होगा, क्रैंक शाफ्ट जो, और जो दूसरा होगा ना छोटा, मतलब पंप के पंप को ड्राइव दे रहा है या किसी चीज़ को, आप उसको मतलब हाथ से ना उसकी ये Clearance चेक कर सकते हैं। आपने हाथ से उसमें देखना है कि ये वाली प्ले कितनी है, ठीक है, ये वाली प्ले कितनी है, ठीक है। तो उसे आप यहाँ पे डायल लगा के चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इसको आप ऐसे हाथ से ऐसे ऐसे करेंगे कितनी Clearance जाएगी। तो हमारे पास जो Clearance है वो है इसकी Backlash की Point double zero three five मतलब साढ़े तीन थाव से लेके तकरीबन सिक्स थाव तक इसकी है। अगर इसकी ये Backlash बढ़ जाती है, ठीक है, अगर बढ़ गई या कम हो गई, ठीक है, तो कम का है आप थोड़ा सा मतलब ना जो पंप है उसमें जो शाफ्ट में चाल होती है थोड़ा सा आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। जो बढ़ जाए, ठीक है, तो फिर इसका हल यह है कि आप इसका जो जो एक गेयर होगा, ठीक है, उसके आपने रिमूव कर देना है। तो उसे आपने रिमूव करने से पहले, चेंज करने से पहले क्या है, ये तीथों की मतलब ना ये जो तीथ है कि जो पीछे इनका मतलब ना आपने डायामीटर करना होता है। जो क्लीयरेंस बढ़ गई है तो एक की भी मतलब क्लीयरेंस बढ़ गई है ना, बाकी की सेम है, तो आपने जो मतलब ना गियर चेंज कर देना, दोनों गियर चेंज करना है, ठीक है। हाँ, हमारी प्रैक्टिस है, हम जो लाइव मशीनों के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये Backlash Clearance है, तो ये जो गियर चल रहे होते हैं तो इनकी जो Backlash होती है और इसकी जो क्लीयरेंस होती है point double zero three five के दरमियान में, मतलब जितना बड़ा गियर होगा उसकी Backlash ज़्यादा होगी। जो बड़े होते हैं उसकी आप फिलर गैस से भी चेक कर सकते हो, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में फ्यूल इंजेक्शन वाल पे बनाऊंगा। ये जैक्स कंप्रेसर में लगे होते हैं ये पंप, ठीक है। फिर एक प्लंजर पंप है ये, ठीक है, एफ एफ एल का, तो उस पर बना दूंगा, ठीक है। तो ये Backlash की ज़रूरी थी वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, अल्लाह हाफिज़।